नए क्रिशे कानूनों के खलाफ दिल्ली में चल रहे किसानों का आंदोलन लगातार सत्रवे दिन भी जारी है अब इसके तहत किसान संगठनों की और से टोल प्लाजा फ्री करवाय जा रहे है इसके तहत राजस्थान में शनिवार को किसानों ने भरतपूर डीग स्टेट मेगा हाईवे 43 पर सभी प्रकार के वाहनों को टोल से मुफ्त कराया किसानों ने टोल प्लान पर केंदर सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करते हुए क्रिशी बिलों को वापस लेने की मांग करते हुए चेतावनी दी उनका कहना है कि जब तक केंद्र सरकार इन बिलों को वापस नहीं ले लेती तब तक देश के किसान आंदोलन जारी रखेंगे भारत में किसी को कितने बच्चे हो यह खुद पती-पत्नीत तै करें और सरकार नागरिकों पर जबरदस्ती नहीं करे केंदर सरकार ने सुप्रिम कोर्ट को बताया है कि वह देश के लोगों पर जबरन परिवार नियोजन थोपने के साफ तोर पर विरोध में है केंदरी स्वास्त मंत्राले ने अपने हलफ नामे में कहा कि देश में परिवार कल्यान कारिकरम स्वैचिक है जिसमें अपने परिवार के आकार का फैसला दमपत्ती कर सकते है और अपनी इच्छानुसार परिवार नियोजन के तरीके अपना सकते है सरकार ने सुप्रिम कोट के एक नोटिस के जवाब में ये बात कही केंद्र ने सुप्रिम कोट को बताया कि वह देश के लोगों पर जबरन परिवार नियोजन थोपने के साफ तौर पर विरोध में है साथ ही कहा कि निश्चित संक्या में बच्चों को जर्म देने की किसी भी तरह की बाधिता हानी कारक हो सकती है और जन सांख्य की विकार पैदा करेगी स्वास्त मंत्राले ने शीर्ष अदालत में पेश हलफ नामे में कहा कि देश में परिवार का लियान कारेक्रम स्वेचिक है जिसमें अपने परिवार के आकार का फैसला दमपत्ती कर सकते हैं और अपनी इच्छानुसार परिवार नियोजन के तरीके अपना सकते हैं उन्होंने बताया कि इसमें किसी तरह की अनिवारेता नहीं है पशिम मंगाल में बीजेपी के राष्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा के काफिले पर हुए हमले के बाद केंद्री ग्रिह मंत्राले ने बड़ा कदम उठाया है केंद्री ग्रिह मंत्राले ने पशिम मंगाल के तीन IPS अधिकारियों को सेंट्रल डेपुटेशन के रिए बुलाया है मंत्राले के अधिकारियों ने ये जानकारी दी केंद्री गृह मंत्राला के इस कदम से पशिम मंगाल में ममता बनर जी की अगवाई वाली त्रिन्मूल कॉंग्रेस सरकार और दो दिन पहले जेपी नड़ा के काफिले पर हुए हमले के बाद बीजेपी के नेतरित्व वाली केंद सरकार के बीच चल रही खींचतान के और बढ़ने की संभावना है चारा गोटाले में सजा काट रहे राश्टी जनतादल सुप्रीमों लालू प्रसाद यादों की तबियत में फिर से गिरावट आ रही है राची के रिम्स के पेंग वाड में इलाज करवा रहे लालू की किड्नी का क्रियेटिनिन लेबल लगातार बढ़ रहा है लालू की किड्नी 25 फीजदी ही काम कर रही है शनिवार को लालू के इलाज में लगे डॉक्टर उमेश प्रसाद यादों ने जानकारी देते हुए बताया कि अगले कुछ दिनों तक स्तिथी ऐसी ही रही तो लालू यादों को डाइलिसिस कराने की जरूरत पड़ सकती है लालू का इलाज कर रहे डॉक्टर उमेश प्रसाद ने बताया कि पिछले कुछ दिनों से लालू प्रसाद बहुत चिंतिद और परिशान है उनकी किड्नी 25 प्रतिशत फंक्शन कर रही है ऐसे में कभी भी उनकी किड्नी काम करना बंद कर सकती है हमने लिखित में इसके बारे में रिम्स के उच्च पदाधिकारी और सरकार को सूचना दी दी है कोरोना वारस काहल में डॉक्टर, नर्स और अस्पताल के स्टाफ महामारी से स्तीधी लडाई लड रहे है इस बीच दिल्ली के नगर निगम अस्पतालों में कई महिनों से सेलरी ना मिलने से डॉक्टर्स और अन्य स्टाफ अपना विरोध व्यक्त करते हुए हरताल पर चले गए है इस बीच दिल्ली सत्ता रूड दल आम आदमी पाइटी ने नौर्थ एमसीडी पर निशाना साथते हुए ब्रश्टाचार का आरोप लगाया है आप नेता आतिशी मारलेना ने कहा कि नौर्थ एमसीडी साथ एमसीडी का धाई हजार करोड रुपए का बकाया माफ कर सकती है लेकिन डॉक्टर्स और अस्पताल के स्टाफ को तनखा नहीं दे सकती North MCD बार बार ये कहती है कि हमारे पास पैसा नहीं है हमारे पास पैसा नहीं है कि हम अपने डॉक्टरों की तंख़वा दे सकें हमारे पास पैसा नहीं है कि हम नर्सिस की तंख़वा दे सकें हमारे पास पैसा नहीं है कि हम सफाई करमचारी की तंख़वा दे सकें लेकिन वही North MCD धाई हजार करोड का South MCD का जो किराय का बकाया था उसे माफ करके जीरो कर सकती है पिछले कई सालों से अगर आप South MCD के अकाउंट देखी तो उसमें बहुत पश्ट रूप में लिखा रहता था कि धाई हजार करोड सिविक सेंटर में जो SDMC का आफिस चलता है उसका किराया बकाया था लेकिन इस साल के बजिट में वो धाई हजार करोड गायब हो जाता है बकाया जीरो हो जाता है तो सवाल ये है कि ये धाई हजार करोड रुपे गए कहां सवाल ये है कि इस धाई हजार करोड को जीरो करने में किस भाजपा के South MCD के नेता के पास किस भाजपा के North MCD के नेता के पास कितने पैसे गए कि वो बकाया जीरो हो गया आज आम आदमी पार्टी की मांग है कि इस धाई हजार करोर के घोटाले की CBI जाच की जाए कि एक CBI इंक्वाइरी होनी चाहिए कि धाई हजार करोर रुपे का लॉस्टू पब्लिक एक्स चेकर कैसे हुआ उसके लिए कौन जिम्मेदार है किसकी जेव में पैसे गए ये जनता को जामने का अधिकार है और जो इसके लिए दोशी है उस पर सक्ट से सक्ट करवाई होनी चाहिए क्योंकि इस धाई हजार करोर से ही डॉक्टरों की तनख़वा दी जा सकती थी इस धाई हजार करोर से नर्सों की तनख़वा दी जा सकती थी इस धाई हजार करोर से सफाई करमचारियों की तनख़वा दी जा सकती थी टीचरों की तनख़वा दी जा सकती थी लेकिन आज ये धाई हजार करोर गायब हो गया है आम आदमी पार्टी के पार्शत और आम आदमी पार्टी के विधायक कल सुभे 11 बजे दिल्ली के लेफटनेंट गवर्नर के यहां जाएंगे और CBI इंक्वाइरी की जाच करेंगे हम कल सुभे 11 बजे इस देश के ग्रह मंत्री माननिया अमित शाजी के यहां पर भी जाएंगे और इस CBI जाच की मांग करें और हमारे विधायक और पार्शत एल जी साहब के घर के बाहर और माननिया ग्रह मंत्री अमित शाजी के घर के बाहर तब तक बैठे रहेंगे लिए लिए टे